Hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आया एक और नया वीडियो जिसके अंदर आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं MG जो astor है उसमें Facelift आ चुका है 2024 के अंदर, बहुत सारे नए फीचर्स के साथ। अब गाड़ी हो चुकी है और ज़्यादा एडवांस। हमने सोचा आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आए, मगर आज टॉप वेरिएंट नहीं है, आज है बिल्कुल मिडिल वेरिएंट, जो वेरिएंट सबसे ज़्यादा लोग ले रहे होते हैं और जिनको परफॉर्मेंस फील तो चाहिए मगर उनका बजट बहुत ज़्यादा वो एनहांस नहीं करना चाहते फॉर फीचर्स। तो आज हम उस वेरिएंट के बारे में बात करेंगे, मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में बताएं कि अगला व्लॉग हम कौन सा बनाएं। सेम टाइम अगर आप लोगों को भी MG का एक्सपीरियंस लेना है तो जयपुर में जो आउटलेट है उनका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। अदरवाइज आपके आस पड़ोस में जो भी MG का आउटलेट है वहां पर जाओ, गाड़ी का एक्सपीरियंस लो, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि जब तक आप उनको काम में नहीं लेते, परखते नहीं हो, तब तक आपको उसके बारे में होता है ना एक्सपीरियंस कैसे मिलेगा। ये जो व्हीकल है इसमें जो इलेक्ट्रिक व्हीकल था MG ZS EV, उसका ऑलरेडी हम एक्सपीरियंस कर चुके हैं दिल्ली से देहरादून। सो जो बॉडी शेल, जो बिल्ड क्वालिटी और जो लोग इसको देख रहे होते हैं that is totally different. पर आज हम इसका कंबशन इंजन चलाएंगे, मगर उससे पहले आज सिर्फ वॉक अराउंड करके हम आप लोगों को बताते हैं कि गाड़ी फील कैसे करती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, पेश करते हैं 2024 mg astor। सबसे पहले शुरू करते हैं चाबी से। कुछ इस प्रकार से चाबी मिलती है, बहुत ही खूबसूरत MG की बीचों बीच ब्रांडिंग और उसके चारों तरफ आपको हल्की सी रेड इंसर्ट मिल रहा होता है। इस तरफ की के अंदर आपके पास लॉक अनलॉक और पीछे से बूट ओपन करने का बटन मिलता है। ये जो हमारे सामने वेरिएंट खड़ा है ये सेलेक्ट वेरिएंट है, मतलब बिल्कुल सेंटर वाला वेरिएंट। अब हम चाबी को क्या करते हैं, पॉकेट में रख लेते हैं और शुरू करते हैं फ्रंट से। सो, सबसे पहले बहुत ही खूबसूरत फ्रंट में आपको MG का लोगो मिलता है, उसके साथ में फ्रंट में कुछ इस प्रकार से दिखने वाले ग्रिल। कमेंट करके मुझे बताना कि ये जो ग्रिल है इसका डिज़ाइन एलिमेंट आपको कैसा लगा। बहुत अच्छा है। सबसे बड़ी चीज़ जो मुझे पर, जो लगती है वो ये है कि पूरी जो फेंस है वो पूरी की पूरी फिजिकल ऐसी है कि खुली हुई है, जिसकी वजह से ना राजस्थान की गर्मी में इंजन थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा ठंडा रहे। अंदर की तरफ यहाँ से आप बाकी वेंट्स देख सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी वाइज अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको यहाँ पर मिल रही होती है। चारों तरफ आपको एक फ्रेम मिलता है जो कि हल्का सा सैटिन क्रोम के अंदर है। नीचे की तरफ जब आप यहाँ देखेंगे तो जो गाड़ी के अंदर स्किड प्लेट है उसको सिल्वर कलर में डिजाइन एलिमेंट रखा गया है, जिसकी वजह से उसकी खूबसूरती एनहांस हो जाए। अब ये वाला जो वेरिएंट है, क्योंकि ये मिडिल वेरिएंट है, इसलिए इसके अंदर आपको एडास जैसे कोई फीचर्स नहीं मिलते, बिल्कुल रॉ गाड़ी मिलती है। जैसे आप साइड में देखेंगे वैसे ही कुछ इस प्रकार से दिखने वाले आपको हेडलैम्प मिलते हैं। एलईडी प्रोजेक्टर बेस हेडलैम्प के साथ में आपको फ्रंट के अंदर कुछ इस प्रकार से दिखने वाली डीआरएल।
मिलती है और अभी इंडिकेटर्स में भी ये जल रही होती है। अभी जब लाइट की रोशनी दिखाएंगे तब इसके बारे में थोड़ा और आपको अच्छी तरह एक्सपीरियंस कराएंगे। जब आप यहाँ डिटेल में देखते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि अंदर की तरफ हल्का सा क्रोम जो डिज़ाइन है ये भाई लोगों बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और रात को हमने इस गाड़ी को चलाया है, इस गाड़ी की रोशनी ही अलग है। नीचे की तरफ जब आप देखते हैं तो नीचे यहाँ पर आपको जो फॉग लैम्प है ये हैलोजन बेस मिल रहे होते हैं। सो ब्यूटीफुल फॉग लैम्प साथ के अंदर क्योंकि ब्लैक कलर है तो कुछ डिज़ाइन एलिमेंट ना आपको बहुत क्लियर नहीं दिखेंगे। अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे तो जब हम इसका टॉप वेरिएंट का एक्सपीरियंस करेंगे तो हम कोई और कलर चुनने की सोचेंगे। तो जब आप यहाँ देखते हैं तो आपको पियानो ब्लैक एलिमेंट के साथ में एक नीचे डिज़ाइन एलिमेंट देखने को मिलता है। यहाँ पर जब आप देखते हो तो हल्का सा जो ग्रिल डिज़ाइन है वैसे का वैसा एलिमेंट आपको यहाँ पर भी देखने को मिलता है। फ्रंट के अंदर ऊपर की तरफ ग्रिल के साथ नीचे की तरफ भी बहुत सारी जगह है जिसकी वजह से गाड़ी और ज़्यादा ठंडी हो। साइड लुक की बात करें तो कुछ इस प्रकार का आपको डिज़ाइन मिलता है। बहुत एग्रेसिव और सटल डिज़ाइन आपको यहाँ पर गाड़ी में मिलती है। जब आप फ्रंट में देखते हैं तो जो बोनट है वो बिल्कुल जिसे कहते हैं ना बहुत सटल प्रीमियम डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। कमेंट करके आप मुझे बताना कि इस गाड़ी का आपको साइड लुक कैसा लगा। अब जैसे ही आप इस व्हीकल को यहाँ से देखेंगे वैसे ही कुछ सेफ्टी फीचर इस गाड़ी में आप नोटिस करेंगे। सबसे पहला, फ्रंट और रेयर दोनों में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं जिसकी वजह से भगाना तो आसान है मगर कंट्रोल करना भी आसान है। गाड़ी में एयर बैग, ABD, ASP जितने जितने फीचर्स हैं वो सारे इंक्लूडेड है। जो टॉप वेरिएंट है उसमें थोड़े ज़्यादा एयरबैग आते हैं, इस वाले वेरिएंट में आपको फोर एयरबैग्स मिल रहे होते हैं। सो मेक it safe. अब जैसे आप इस तरफ देखते हैं वैसे आपको कैसे पता चलेगा कि ये सेलेक्ट वाली डिज़ाइन है, मतलब सेलेक्ट वाला मॉडल है। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको अलॉय व्हील्स मिलते हैं मगर सिल्वर कलर के अलॉय व्हील है। फ्रंट के अंदर कुछ इस प्रकार का डिज़ाइन एलिमेंट। अब जैसे आप यहाँ पर आएंगे वैसे ही आपको डुअल वाइपर सेटअप मिलता है और विंडशील्ड फ्लूइड के यहाँ पर आपको छोटे-छोटे पॉइंट मिलते हैं। अच्छी खासी बड़ी साइज़ के आपको विंडशील्ड मिलती है और एडास वाली होती तो यहाँ पर उसके अंदर जो एडास वाला कैमरा मॉड्यूल है वो भी लगा हुआ आता। अब जैसे आप साइड में देखेंगे वैसे ही बड़ी साइज़ के आपको ORVM मिलते हैं। अगर मैं साइज़ की बात करूँ तो मेरे हाथ से थोड़ा बड़ी साइज़ का ORVM है जिसके ऊपर इंटीग्रेटेड मिलते हैं आपको इंडिकेटर्स। यहाँ पर एक क्रोम कलर की डिज़ाइन एलिमेंट, मतलब क्रोम में आपको एलिमेंट मिलता है, डिज़ाइन एलिमेंट, जो कि चलता हुआ पीछे की तरफ यहाँ तक जा रहा होता है। गाड़ी में ओवर क्रोम नहीं है जिसकी वजह से थोड़ी सी ऑड लगे, दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। अगर मैं बात करूँ सेलेक्ट वेरिएंट की तो कुल मिला के आपको तीन कलर ऑप्शंस में ये गाड़ी मिल रही होती है, ब्लैक, वाइट एंड सिल्वर। आप मुझे कमेंट करके बताना कि अगर आप सेलेक्ट लेते तो कौन से कलर में लेते। जैसे ही नीचे की तरफ आप देखते हो वैसे ही आपको एक दो और एलिमेंट ऑफ डिज़ाइन बताते हैं, क्योंकि ब्लैक कलर है तो थोड़ा सा ना गाड़ी में मिक्स्ड हो रहा है।
व्हील आर्च के ऊपर, मतलब यहाँ पर जब आप देखोगे तो व्हील आर्च क्लैडिंग आपको ब्लैक कलर की देखने को मिलती है। फ्रंट से लेकर यहाँ पर होने की वजह से, इसकी वजह से टायरों का लुक और ज़्यादा एनहांस हो जाता है। ऑल्दो काले में दोनों बहुत ज़्यादा मर्ज हो रही है, मगर अगर ये काला नहीं होता और कोई दूसरा कलर होता तो थोड़ा सा और ज़्यादा वो अलग से एलिमेंट देखने को मिलता। इस तरफ जब आप देखते हैं तो दरवाजे में नीचे की तरफ रनिंग बोर्ड के साथ में आपको डोर क्लैडिंग देखने को मिलती है, जिसमें हल्का सा सिल्वर कलर का एलिमेंट आपको यहाँ पर मिल रहा होता है। खूबसूरत डिज़ाइन। और यहाँ से जब आप देखते हैं तो थोड़ा सा और ज़्यादा प्रीमियमिश फील दे रहा होता है। अटेंशन टू डिटेल और पैसा भर भर के खर्च करा हुआ आपको यहाँ पर महसूस होगा जब आपको को पैसेंजर साइड डोर डोर हैंडल है उसके अंदर भी आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है। सो सिर्फ ड्राइवर साइड नहीं, को ड्राइवर साइड भी आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर मिलेगा, जिसकी वजह से आपकी एक्सेसिबिलिटी और ज़्यादा आसान हो जाती है। अब एक और आपका मिड वेरिएंट में आपको फीचर मिलता है कि जब आप गाड़ी लॉक करते हो तो जो आपके मिरर्स है, ओ आर वी एम्स है, वो भी फोल्ड हो जाते हैं। ब्यूटीफुल थिंग एम जी, बहुत अच्छी चीज़ है ये। अब जैसे ही पीछे की तरफ आप चलते हो वैसे ही अब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी सबसे पहले roof rails. So roof rails का फ़ायदा यह है कि इसकी वजह से गाड़ी थोड़ी सी और ज़्यादा एसयूविश लुक में आपकी हो जाती है। सेम टाइम क्योंकि यहाँ पर कहीं पर भी कुछ लिखा हुआ नहीं है, it means these roof rails are functional. छोटी मोटी चीज़ें अगर आपको लगानी हो तो आपके उसके ऊपर लगा सकते हो। एमजी टीम से हम बात करेंगे और जब हम इसको चलाएंगे तब इसके ऊपर और अटेंशन टू डिटेल हम एक्सप्लोर कर रहे होंगे कि रूफ रेल्स में आप कितना वजन डाल सकते हो। ऊपर की तरफ जब आप यहाँ देखोगे तो आपको नोटिस में होगा कि ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको इसके अंदर मिलती है सनरूफ। तो बच्चे सुखाने के लिए सनरूफ नहीं है, बाकी सारे के सारे काम आप ले सकते हो। ठंडी हवा खाओ, अच्छा व्यू देखो। जैसे ही पीछे की तरफ देखोगे वैसे ही यहाँ पर मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना, जिससे इसका लुक थोड़ा सा और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। अब दोस्तों आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं, पीछे भी मिलता है आपको डिस्क ब्रेक। तो आगे और पीछे जैसे हम बात कर रहे थे डिस्क ब्रेक मिलता है। अगर टायर प्रोफाइल की बात करूं तो two one five fifty five R seventeen आपको टायर साइज मिल रही होती है, जो कि इंडियन रोड कंडीशंस के हिसाब से अच्छी साइज है। थर्ड ग्लास जब आप देखोगे तो इसकी वजह से जब आप गाड़ी के अंदर बैठते हो तो आपको थोड़ा क्लॉस्ट्रोफोबिक कम महसूस होता है। तो ये छोटी सी चीज़ है, मगर इसकी वजह से अंदर बैठने का जो व्यू है वो बिल्कुल अलग हो जाता है। अगर आप साइड प्रोफाइल की बात करो तो आपकी गाड़ी कुछ इस प्रकार से दिख रही होती है। अब चलते हैं पीछे की तरफ। सबसे पहले जब आप पीछे से देखोगे तो आपको बहुत ही खूबसूरत एमजी का लोगो देखने को मिलेगा। स्पेसिंग के साथ में astor के बीचों बीच आपको ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और लेफ्ट की तरफ आपको ZS की यहाँ पर ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। एक छोटा सा क्यूट सा यहाँ पर आपको वाइपर मिलेगा और उसी के साथ में रियर में मिलता है डीफॉगर। ऊपर की तरफ देखोगे तो हाई माउंटेड स्टॉप लैंप देखने को मिलेगा और उसके साथ में इंटीग्रेटेड छोटा सा आपको यहाँ पर मिलता है एक स्पॉइलर। नीचे की तरफ जब आप देखते हो तो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत आपको मिलती है लाइट। ये जो लाइट है इसकी रोशनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, एलईडी लाइट है। यहाँ से हम क्या करते हैं, हमें यहाँ भाई लोग हैं उनकी मदद से ना हम इस गाड़ी को ऑन भी करेंगे। अब यहाँ से आप देख सकते हो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन में आपको टेल लैंप मिलती है। साइड से भी इसकी बहुत अच्छी विजिबिलिटी है और सेंटर से भी बहुत अच्छी विजिबिलिटी है। नीचे की तरफ जब आप देखते हैं तो इस गाड़ी में मिलते हैं आपको तीन पार्किंग सेंसर। तो ऐसा नहीं है कि एक या दो पार्किंग सेंसर से कंपनी घाटा नक्का कर देती। सेंटर में आपको पार्किंग सेंसर मिलता है, सेम टाइम इधर भी और इधर भी, जिसकी वजह से आप अपनी गाड़ी को जब पार्क करते हो तो थोड़ी सी और ज़्यादा आसानी हो जाती है। टॉप वेरिएंट में आपको 360 कैमरा भी मिलता है। तो यस, वो सारी एमिनिटीज़ जो आज के टाइम आपकी कार में चाहिए वो आपको यहाँ पर मिल रही होती है, मगर क्योंकि ये बेस मिडिल वेरिएंट है इसलिए इसमें कुछ चीज़ें आपकी वैसी ही मिलेगी जितना आप पैसा दे रहे होते हो, बट उसमें भी आपको बहुत सारी चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं। कोने पर जैसा फ्रंट डिज़ाइन एलिमेंट है वैसे का वैसा रियर में भी आपको यहाँ डिज़ाइन एलिमेंट मिलता है, जिसके साथ मिलता है छोटा सा रिफ्लेक्टर। और अब चलते हैं नीचे की तरफ। जैसे आप नीचे की तरफ देखेंगे वैसे ही इस गाड़ी के अंदर मिलती है आपको यहाँ पर एक पीछे भी जो स्किड प्लेट है वो, और बीचों बीच जब आप देखोगे तो कुछ इस प्रकार से दिखने वाली आपको फेंस मिलती है, मतलब जिसे कहते हैं ना एरोडायनेमिक डिज़ाइन। तो दूर से जब आप इस गाड़ी को देखते हो तो थोड़ा और ज़्यादा स्पोर्टी आपको ये व्हीकल लग रहा होता है। दोनों तरफ यहाँ पर फेक एग्जॉस्ट बने हुए हैं जिसकी वजह से थोड़ा सा स्पोर्टी लुक हो जाए। तो जो लोग आफ्टर मार्केट कर रहे होते हैं कंपनी ने वो चीज़ करके दे दी। यहाँ पर आपके पास में वैसा एक डिज़ाइन एलिमेंट है, मगर एक्चुअल जब आप एग्जॉस्ट देखोगे तो वो यहाँ पर है। तो कमेंट करके मुझे बताना ये वाली चीज़ भी कि आपको ये जो डिज़ाइन एलिमेंट है ये कैसा लगा। अब सीधे के सीधे चलते हैं गाड़ी के अंदर और पीछे की तरफ आपको बूट स्पेस बताते हैं, मगर उससे पहले दो चीज़ें। पहला, जो रिवर्स कैमरा वो है कहाँ पे? तो भाई लोगों यहाँ पर आपको रिवर्स कैमरा मिलता है। नीचा प्लेसमेंट होने की वजह से आपकी विजिबिलिटी पूरी क्लीन हो जाती है। दूसरी चीज़, बहुत घंटों से मैं ढूंढ रहा हूँ ये गाड़ी खुलेगी कैसे, बट खुलेगी यहाँ से। सो, जैसे आप एमजी का लोगो है इसको ऐसे करोगे वैसे ही पीछे से जो आपका बूट है वो ओपन हो जाएगा। सबसे पहले मैंने वॉक्सवैगन जो पोलो है उसमें वाली चीज़ देखी थी, तो जो लोग काम में लेते हैं उनके लिए तो फन है, मगर जो नए इंसान होते हैं ना वो थोड़े से कन्फ्यूजन में हो जाते हैं कि कहाँ से खोलें। अब जैसे आप यहाँ पर देखोगे सबसे पहले एक तो पीछे जो ट्रंक है उसको बंद करने के लिए आपको यहाँ पर एक पॉइंट मिलता है जहाँ से एक्सेसिबिलिटी आसान हो जाती है। यहाँ पर आपके पास मैकेनिज्म है जिसमें अगर आपको कोई मेंटेनेंस करनी हो तो इसको खोलकर मैकेनिज्म की मेंटेनेंस कर सकते हो। अब दिखाते हैं आपको पीछे की तरफ स्पेस। सो बहुत सारा पांच लोगों के बैठने के हिसाब से आपको यहाँ पर स्पेस मिल रहा होता है, जिसके साथ में मिलती है यहाँ पर एक ट्रंक में लाइट, जिसकी वजह से रात को सामान रखना हो जाता है थोड़ा सा आसान। यहाँ पर मिलते हैं दोनों तरफ आपको बहुत सारा स्पेस जिसमें आप छोटा-मोटा जो भी टूल्स वगैरह हैं वो रख सकते हैं। इस तरफ भी आपको जगह मिलती है, इस तरफ भी जगह मिलती है। जेड एस ई वी में तो भाई साहब हमने इस जगह को बहुत सारा उपयोग करा। अगर आपको वो वाला वीडियो भी देखना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूंगा या यहाँ कहीं आई बटन में डाल दूंगा, आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हो। बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको मिलती है। सेम टाइम सामान रखना जो है वो आसान हो जाता है क्योंकि जो ट्रंक है इसकी बहुत ज़्यादा डेप्थ कंपनी ने नहीं रखी है, तो अगर आपके पास में सूटकेस वगैरह होंगे तो यहाँ पर रखना थोड़ा सा आसान हो जाता है। अच्छा खासा बिल्ड क्वालिटी की आपको ट्रे मिलती है नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको स्ट्रैप मिलती है, आप ओपन करेंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा पीछे की तरफ स्पेयर टायर। स्टील के अंदर आपको स्पेयर टायर मिलता है और two one five sixty R sixteen का आपको पीछे की तरफ यहाँ टायर और उसके साथ में बाकी सारे टूल। अलग से हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें ZS EV को किस प्रकार से आप टायर अगर स्पेयर टायर चेंज करना हो उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो था। और मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ भाई लोगों, मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने मुझे कॉल करा है कि भाई साहब हाईवे पे हम अटके हुए हैं और I had no idea how to change the tyre. तो हमने सोचा कि चलो यार आप लोगों के लिए एक वीडियो इस चीज़ के ऊपर भी बना देते हैं। अब वापस यहाँ पर दिखाते हैं आपको कुछ और चीज़ें। तो जैसे आप यहाँ पर देखेंगे अच्छा खासा स्पेस, ऊपर की तरफ अच्छी खासी आपको एक ट्रे मिलती है, तो पार्सल ट्रे जो है उसको आप इसके साथ में ऊपर नीचे कर सकते हो। अभी ये जो सामने आप गाड़ी देख रहे हो this is stock, इसमें कोई भी पार्ट ऑफ एक्सेसरी नहीं लगी हुई है। अब चलते हैं इस तरफ। तो सबसे पहले फ्यूल कैप जो है राइट हैंड साइड आपको फ्यूल कैप यहाँ पर ओपन करने के लिए यहाँ पर फ्यूल कैप मिलती है। अगर मैं फ्यूल टैंक की बात करूं तो इस वाले वेरिएंट में आपको 48 लीटर फ्यूल मिलता है, मतलब आप डाल सकते हो 48 लीटर। अब जैसे ही हम क्या करते हैं गाड़ी को अनलॉक करते हैं, सो गाड़ी हमने करी अनलॉक और जैसे हम अंदर की तरफ चलते हैं वैसे अब पीछे की तरफ दिखाते हैं। सबसे पहले एक तो ये जो दरवाज़ा है ये आपका ना स्टेप्स में खुलता है, तो अगर आप शहर में हो तो आप जहां पर दरवाजे को रखते हो ये वहीं की वहीं एग्जैक्ट रुक जाता है। आराम से स्टेप्स में खुलने की वजह से आपकी प्रॉब्लम थोड़ी आसान हो जाती है। सेम टाइम जब आप इस दरवाजे को खोलोगे तो 45 डिग्री के थोड़ा सा पास तक आपका ये दरवाज़ा ओपन हो रहा होता है। अब दोस्तों अंदर की तरफ जब आप देखेंगे तो यहाँ पर मिलता है आपको हार्ड प्लास्टिक, उसके साथ में एक सिल्वर कलर की बहुत ही खूबसूरत लाइन जिसके साथ में लॉक और अनलॉक करने का मैकेनिज्म और छोटी सी polythene. So polythene, I hate polythenes. अब जैसे आप यहाँ पर चलते हो वैसे ही यहाँ पर मिलता है आपको सॉफ्ट टच मटेरियल। तो जहाँ पर आप हाथ रखेंगे वहाँ सॉफ्ट टच मटेरियल होने की वजह से लाइफ हो जाती है थोड़ी सी सॉर्टेड। हार्ड प्लास्टिक, नीचे की तरफ यहाँ पर स्पेस जिसमें आप छोटी मोटी वाटर बॉटल्स, मतलब अच्छा डिसेंट स्पेस है जिसमें आप वाटर बॉटल और बाकी छोटी मोटी चीज़ें रख सकते हो। यहाँ पर स्पीकर का प्लेसमेंट, स्पीकर से याद आया इस गाड़ी में मिलते हैं आपको चार स्पीकर और दो ट्वीटर। किसी दिन अगर आप हमें बोलोगे तो हम हमारे INSTAGRAM पे अलग से उसका एक रील डाल देंगे जिसके अंदर आप मधुर म्यूजिक सुनकर पता कर सकते हो कि इसकी आवाज़ कैसी स्पीकरों की। और अगर आपको रियल लाइफ में देखना है तो MG के आउटलेट जाओ और एक्सपीरियंस करो। अब दोस्तों गाड़ी के अंदर चलते हैं और अंदर बैठ के आपको कुछ चीज़ें दिखाते हैं। पहले तो अंदर बैठना हो जाता है बहुत ज़्यादा आसान।
ओहो, कंफर्टेबल सीट। अब यहाँ से जैसे आप अंदर बैठते हैं, पावर विंडो का स्विच, छोटा सा कबी स्पेस जिसमें आप छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। अब सबसे पहले एक तो दिखाते हैं हम कैसे हम बैठे हुए हैं। तो 165 सेंटीमीटर मेरी हाइट है। मेरे हिसाब से जब मैं, मतलब मेरे हिसाब से क्या, जब मैं बैठा हुआ हूँ तो करीब करीब इतना मेरे पास में हेडरूम है, क्योंकि कोने पर जिस ग्लास की हम बात कर रहे थे वो है, इसकी वजह से थोड़ी सी रोशनी अच्छी आती है तो आप क्लोस्ट्रोफोबी महसूस नहीं करते। यहाँ पर मिल जाता है आपको एक ग्रैब हैंडल जिसके साथ में मिलती है एक लाइट। सो अभी गाड़ी ऑन नहीं है, इसके एक काम करते हैं हम, हम गाड़ी यहाँ से ऑन कर लेते हैं। सो जैसे यहाँ ऑन करा वैसे ही बहुत ही अच्छी वाइट एलईडी आपको यहाँ पर लाइट मिलती है। और मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, नहीं तो ये बैटरी लो हो जाएगी। अब सुकून से बैठ गए। तो यहाँ पर मिलता है आपको सबसे पहले कभी स्पेस, जिसके अंदर मतलब मैगजीन होल्डर जिसमें आप छोटा मोटा सामान रख सकते हो। नीचे की तरफ डिसेंट आपको अंडर थाई सपोर्ट मिल जाता है। बीचों बीच हल्का सा हम्प मिलता है। I don't know why engineers यहाँ आपने हल्का सा हम्प दिया है, क्योंकि फ्रंट में इंजन है, रेयर में नहीं है, तो यहाँ पर आप बिल्कुल फ्लैट आउट भी कर सकते थे। अब इस तरफ जब बात करें तो एक तो सीटों का टेक्सचर जो है, it's a good सीटों का टेक्सचर। अब क्योंकि ये हमारा मिडिल वेरिएंट है इसलिए इसके अंदर आपको फैब्रिक की सीटें मिलती है, अच्छी कुशनी सीट्स जिसके अंदर आपको ब्लैक और हल्का सा क्रीम कलर का इंटीरियर मिल जाता है, आइसोफिक्स सीट्स माउंट्स, और उसके साथ में सेंटर पैसेंजर जो है उसके लिए भी आपको टू पॉइंटर सीट बेल्ट मिल रहे होते हैं। सेम टाइम जब आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको मिलता है एक हैंडरेस्ट। अब हैंडरेस्ट अगर आप नॉर्मल रखते हो तो ऐसे रख सकते हो, नहीं तो इसको ऐसे ओपन करके इसके अंदर आप कप वगैरह भी रख सकते हो। तो दोनों डिज़ाइन बहुत अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। जो लोग एमजी को समझते हैं कि इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं है तो दोस्तों देख लो सामने, बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी, पीछे की तरफ अच्छा खासा पार्सल ट्रे में स्पेस। और सबसे अच्छी बात यह है कि मिडिल वेरिएंट होने के बाद में भी इस वेरिएंट में आपको मिलता है तीनों हेडरेस्ट। सो तीनों लोग, जो सेंटर वाला है, जो बच्चा है या नॉर्मल एज का है, उसको ये फील नहीं होना चाहिए कि भाई साहब उसके पास हेडरेस्ट नहीं है, तो आप आराम से कंफर्टेबल बैठ सकते हो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, तीनों हेडरेस्ट जो है, यार यहाँ कहाँ से होंगे, यहाँ से मैं दिखा देता हूँ यार, अकेला हाथ, तो यहाँ से आप इसको ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हो। सेम टाइम पर अब बीचों बीच जब आप देखते हो तो आपको मिलती है सेंटर में एसी वेंट, तो आराम से जो लोग पीछे बैठेंगे उनके पास अच्छा खासा एसी वेंट मिल जाता है। हल्का सा यहाँ क्रोम इंसर्ट और उसके नीचे की तरफ आपको मिल जाता है, मैं इसको हल्का सा ऐसे कर देता हूँ, या मिल जाते हैं दो AC port, sorry sorry AC vent तो है ही, उसके अलावा यूएसबी ए टाइप आपको नीचे की तरफ मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपके पास में आराम से पीछे जो लोग बैठेंगे उनके बीच में लड़ाई नहीं होगी कि किसका फ़ोन पहले चार्ज हो। हालांकि तीन लोग हैं मगर फिर भी दो आपके पास में पीछे की तरफ यूएसबी पोर्ट होना भी इसे नाइस थिंग। अब इस लाइट को ऑफ कर देते हैं और यहाँ से हमारी जो बहुत बड़ी साइज़ की इसके अंदर सनरूफ है, वो भी दिखा देते हैं कि आपको ऊपर की तरफ कितना अप्रॉक्सीमेटली स्पेस मिल रहा होता है, कैसी विजिबिलिटी है, क्योंकि वो भी एक कई लोगों के लिए बहुत बड़ा फैक्टर है। कर्टेन जो है it's a decent good curtain, मगर ये थोड़ा सा पतला है। I wish थोड़ा मोटा होता तो और चीज़ें थोड़ी सी अच्छी हो जाती। अब आपको ऊपर की तरफ स्पेस दिखाते हैं। सबसे पहले अच्छा खासा आपको यहाँ पे सनरूफ मिलती, बल्कि अच्छे खासे से तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ी सनरूफ मिलती है। मैं बात करूँ तो मेरा जो पूरा सर वाली जो जगह है इसके पीछे की तरफ जा रही है, तो अगर मैं ऐसे बैठता हूँ ना तो बिलीव मी गाइज ये बहुत ही ज़्यादा मुझे ओपन स्पेस सा महसूस हो रहा होता है। और जैसे हम बात कर रहे थे ना, बिल्ड क्वालिटी सुपर अमेजिंग। अब क्या करते हैं, हम बाहर की तरफ चलते हैं और को पैसेंजर साइड देखते हैं कि वहाँ और क्या क्या स्पेशल है। मगर उससे पहले एक छोटी सी चीज़ और कवर कर लेते हैं। पीछे वाली जो सीट है ये आपकी 60-40 में स्प्लिट होती है, तो अगर आप कभी भी तीन लोग जा रहे हो या चार लोग जा रहे हो तो आप एक सीट को इस तरीके से फोल्ड कर सकते हो, जिसके बाद में जो भी आप लगेज रखते हो वो थोड़ा सा एक्सेसिबिलिटी और ज़्यादा इन्हांस हो जाती है। अब हम चलते हैं सीधे के सीधे को पैसेंजर साइड और देखते हैं वहाँ क्या स्पेशल है। तो जैसे ही को पैसेंजर, सबसे पहले तो हम बात कर रहे थे को पैसेंजर साइड भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा होता है। जैसे आप दरवाज़ा खोलते हो वैसे ही सॉफ्ट टच मटीरियल, डिसेंट, कभी स्पेस, साथ में पावर विंडो स्विच, ऊपर की तरफ सिल्वर कलर के अंदर यहाँ पर आपके पास एक डिज़ाइन एलिमेंट जिसके साथ लॉक और अनलॉक करने का मैकेनिज्म। नीचे की तरफ यहाँ पर आप एक दो लीटर की बॉटल तो आराम से रख सकते हो, पाँच पाँच सौ एम एल की छोटी मोटी बॉटल्स यहाँ पर भी रख सकते हो, और थोड़ा स्पेस जिसमें आप सामान वगैरह रख दो। स्पीकर का प्लेसमेंट। और अंदर जाने से पहले एक चीज़ बता देता हूँ गाइस, हरदम जब भी आप नई कार लेते हो तो हरदम स्कफ प्लेट लगवा लेना चाहिए, जिसकी वजह से जब आप अंदर बाहर होते हो तो इस जगह पर होने वाले स्क्रैचेस थोड़े से कम हो जाते हैं। अंदर की तरफ जैसे आप चलते हो वैसे ही बकेट फिनिश आपको सीट मिल रही होती है। अच्छी बकेट, अच्छी बड़ी साइज की सीट्स है। अंडर थाई सपोर्ट यहाँ से आप देखकर ही पहचान सकते हो कि बहुत अच्छा है। और उसके साथ में आपको इस गाड़ी में मिलते हैं 4 एयरबैग्स। अब हम अंदर चलते हैं, उससे पहले यहाँ पर आपको एक बटन मिलता है जिससे आप सीट को रिक्लाइन कर सकते हो। अच्छे खासे आपको हेड रेस्ट मिल रहे होते हैं। अब हम अंदर चलते हैं और बाकी चीज़ों पर बात करते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैं कह रहा था ना भाई लोगों, नीचे की तरफ अच्छा खासा आपको फ्रंट सीट के लिए, मतलब पीछे तो डिसेंट है पर आगे बहुत अच्छा है, आपको अंडर थाई सपोर्ट मिल जाता है। जैसे इसको ओपन करते हो वैसे ही बहुत बड़ी साइज का, ओह ये क्या है, ये क्या है, ये है फर्स्ट एड किट। तो अच्छी बात है, फर्स्ट एड किट होना चाहिए। अंदर की तरफ कोई भी आपको लाइट या एसी वेंट जिसे कहते हैं ना ठंडा गर्म करने जैसा, वैसा कुछ नहीं है। अच्छा डीप आपको यहाँ पे ग्लव बॉक्स मिल रहा होता है और गुड बिल्ड क्वालिटी। अब आगे की तरफ जब आप देखते हो तो यहाँ पर आपको again soft touch material wrapped dashboard मिलता है। उसके साथ में ऊपर की तरफ भी जो आपके पास प्लास्टिक लगा है ये भी सॉफ्ट टच मटेरियल का है। हल्की सी यहाँ पर फेक स्टिचिंग जैसी डिजाइन है, एयरबैग की ब्रांडिंग और बहुत ही खूबसूरत एसी वेंट। अब ये एसी वेंट ना मुझे दिखने में बहुत यूनिक लगती है। सो राउंड शेप में यहाँ पर आपके पास एसी वेंट है जिसके फ्लो को आप ओवर मनूवर कर सकते हो जहाँ पर भी आप चाहो। मतलब आप समझो ना यार, इतना ज़्यादा मनूवर होने वाली एसी वेंट नॉर्मल मुझे नहीं देखने को मिलती। कोने पर यहाँ पर हमारा ट्विटर का प्लेसमेंट अच्छी खासी मेरी विजिबिलिटी है, विजिबिलिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं सीट को थोड़ा रिक्लाइन कर देता हूँ ताकि मैं कुछ चीज़ें और दिखा सकूँ। ऊपर की तरफ यहाँ पर हमारे पास में फ्रंट में भी ग्रैब हैंडल मिलता है और कोने में मिलता है टू पॉइंटर सीट बेल्ट। अब ये तो रही यहाँ की बात है, अब दिखाते हैं ऊपर की तरफ। सो ऊपर की तरफ यहाँ पर मिलता है हमको वैनिटी मिरर, मगर वैनिटी लाइट नहीं है। पर सेंटर वेरिएंट के हिसाब से वो बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं लगता, वैनिटी मिरर मिलना is a very nice thing. पर जो चीज़ नाइस नहीं लगती वो मुझे सिर्फ ये है कि ये जो हमारे पास इतनी सी जगह बच जाती है ना, और ये ऐसा नहीं एमजी है, ये मैक्सिमम ब्रांड्स ने कर रखा है कि ये जो है ये आगे की तरफ स्लाइड नहीं होता। I really wish, छोटी सी चीज़ है, अगर ये इतना सा भी स्लाइड हो जाए तो ज़िंदगी ना भाई लोगों, राजस्थान की ज़िंदगी थोड़ी सी सफल हो जाए, पर ठीक है। एनीवेज ऊपर की तरफ देखा जाए तो बहुत अच्छी सनरूफ, पता नहीं क्यों मुझे मुझे बार बार ये सनरूफ दिख रही है क्योंकि ये सही में बहुत ज़्यादा बड़ी साइज़ की है। नीचे की तरफ जब आप देखेंगे तो ऑफ रोडिंग व्हीकल की तरह ही इसमें आपको यहाँ पर एक ग्रैब हैंडल और एक्स्ट्रा मिल रहा होता है, पता नहीं क्यों, पर मुझे ऐसा लगता है कि एमजी, ऐसा लगता है कि एमजी वाले थोड़े से कहते हैं ना गुड ड्राइवर होंगे जिनके लिए यहाँ पर ग्रैब हैंडल होना इज़ ए गुड थिंग। कोने पर यहाँ पर पियानो ब्लैक एलिमेंट आपको देखने को मिलता है और जो यहाँ पर सॉफ्ट टच मटेरियल है भाई लोगों सच्ची बहुत प्रीमियम है, वैसा ही यहाँ पर भी आपको सॉफ्ट टच मटेरियल पूरे के पूरे यहाँ पर मिल रहा होता है। और एक सिल्वर कलर की जो लाइन है यहाँ चलती हुई यहाँ तक जारी होती है। सेंटर जो एसी वेंट है इनका भी प्रॉपर प्लेसमेंट है कि प्रॉपर पीछे की तरफ भी एयर फ्लो बना रहे और यहाँ पर भी इधर उधर बना रहे। बिल्ड क्वालिटी सुपर अमेजिंग, मतलब गुड बिल्ड क्वालिटी। अब चलते हैं सीधे के सीधे इस तरफ और देखते हैं कि ड्राइवर साइड क्या क्या स्पेशल है, क्योंकि ड्राइवर साइड दिख भी बहुत ऐसे यूनिक सा रहा है। अब दोस्तों चलते हैं हम सीधे ड्राइवर साइड और सबसे पहले एक तो रिक्वेस्ट सेंसर, स्टेप्स में खुलने वाला दरवाज़ा, और ऐसे खोलोगे तो 45 से अप्रॉक्स थोड़ा सा कम है, मतलब 45 तो ऐसे हो गया, उससे थोड़ा सा कम। सबसे पहले hard plastic, good build quality, lock unlock करने का मैकेनिज्म, उसके साथ में सिल्वर लाइन के साथ एक यहाँ पर एलिमेंट आपको मिलेगा। नीचे की तरफ यहाँ पर सॉफ्ट टच मटेरियल जिसके साथ में आपको थोड़ा सा कभी स्पेस जिसमें आप छोटा मोटा सामान रख सकते हो, बहुत सारा यहाँ पर आप बॉटल वगैरह बाकी चीज़ें रख सकते हो, स्पीकर का प्लेसमेंट, और उसके साथ में यहाँ पर मिल जाती है आपको पावर, चारों के चारों मैनुअल पावर विंडो के स्विचेस। उसके साथ में यहाँ पर मिल जाता है पीछे की तरफ अगर छोटे बच्चे हैं तो आप पावर विंडो पीछे वाली बंद कर सकते हो। अब जैसे और गुड बिल्ड क्वालिटी, अब जैसे आप अंदर की तरफ चलते हो वैसे ही सबसे पहले सीट को ऊपर और नीचे हाइट एडजस्टमेंट करने के लिए आपको मैनुअल बटन मिलता है, उसके साथ सीट रिक्लाइन करने के लिए यहाँ पर आपको मैनुअल बटन मिलता है। और जो भी लोगों को नहीं मालूम वो लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या पीएसआई आपको टायर में प्रेशर रखना चाहिए, उसकी हर गाड़ी में यहाँ डिटेल होती है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे होते हैं कि आप गाड़ी के अंदर आपको क्या टायर प्रेशर रखना है। अच्छी खासी बकेट फिनिश सीट्स आपको यहाँ पर मिलती है। अब चलते हैं सीधे अंदर की तरफ। तो जैसे आप अंदर देखते हैं वैसे ही सेवन इंच की आपको ये वाली स्क्रीन मिलती है, मतलब जो ड्राइवर इंफॉर्मेशन है उसकी स्क्रीन मिलती है, और ये मिलती है टेन पॉइंट वन इंच की स्क्रीन। तो अब बाकी चीज़ें जो हैं उसको बताना शुरू करते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले एक तो इस तरफ से शुरू करते हैं। ये जो गाड़ी है ये आपको दो इंजन ऑप्शंस, मतलब दो ट्रांसमिशन ऑप्शन में मिलती है। पहला सीवीटी और दूसरा फाइव स्पीड मैनुअल। हमारे सामने जो गाड़ी खड़ी है ये आपकी सीवीटी ट्रांसमिशन है। अच्छा खासा आपके पास में, मतलब नॉर्मल शिफ्टर से थोड़ा सा ऊंचा शिफ्टर है। यहाँ पर आपको शिफ्टर मिलता है, गियर शिफ्टर, और पीछे की तरफ इसके यहाँ पर आपको बटन मिलता है यहाँ पर, जिससे कि आप गियर शिफ्ट करते हैं। पी आर एन डी और मैनुअल जो है एस में आपको गियर शिफ्ट यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आपको मिलते हैं इलेक्ट्रिकल पार्किंग ब्रेक, और उसके साथ में ऑटो जो स्टार्ट एंड स्टॉप है उसका बटन आपको यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर अलग डिज़ाइन के अंदर आपको दो कप होल्डर मिलते हैं। थोड़ा सा बड़ा कप होल्डर है, ये थोड़ा सा छोटा, मतलब ऐसे मुझे ऐसे लग रहा है, आपको भी लग रहा है, पर यहाँ पर दो बहुत ही अच्छे साइज़ के आपको कप होल्डर मिलते हैं। उसके साथ में पियानो ब्लैक पूरी की पूरी डिज़ाइन एलिमेंट, एक मिलता है आपको हैंडरेस्ट जिसमें छोटा मोटा आपका सामान रख सकते हो। अब जिन लोगों की लंबाई बहुत अच्छी होती है उनके लिए तो हैंडरेस्ट बहुत कारगर होता है, मगर जिनकी लंबाई नहीं होती उनके लिए कारगर थोड़ा सा कम होता है। अच्छा सॉफ्ट टच मटेरियल, ऊपर नीचे स्लाइड नहीं होता है। अब जैसे आप इस तरफ देखते हैं वैसे ही यहाँ पर आपके पास में दो यू एस बी ए मिलती है, एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों वायरलेस है। और यहाँ पर आपका अगर फ़ोन जो है वो भी आप वायरलेसली चार्ज कर सकते हो। सो अच्छा खासा स्पेस है, मतलब कुछ ज़्यादा ही अच्छा स्पेस है। तो यहाँ पर आप अपना फ़ोन जो है उसको चार्ज कर सकते हो। यस, फ़ोन चार्ज होने लग गया और वापस बाहर निकाल लेते हो। तो एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है हमारा, और उसके साथ में यहाँ पर मिलता है आपको ट्वेल्व वोल्ट का एक सॉकेट। ऊपर की तरफ यहाँ पर फिजिकल बटन मिलते हैं, सो एसी कंट्रोल और स्क्रीन के कंट्रोल्स के लिए आपको यहाँ पर फिजिकल बटन मिल जाते हैं। अच्छी बात है, अगर आपके पास बटन होते हैं तो चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाती है। अब ये जो बटन है वो बंद करो, बंद करो, बंद करो। यहाँ पर जो आपके पास में बंद करो, बंद करो। सो सो यहाँ पर आपको नीचे बटन मिलता है, सबसे पहले होम का बटन, उसके साथ में यहाँ पर साउंड कम या ज़्यादा करने का, ये देखो आप, यहाँ पर साउंड कम या ज़्यादा करने का आपको बटन मिल जाता है। उसके साथ ही यहाँ पर मिल जाती है आपको जो एसी ऑन ऑफ करने का बटन, जो फ्रंट और रियर डिफॉगर है उसको बंद करने का बटन, फैन स्पीड, और उसके साथ में आपको ठंडी हवा खानी है, गर्म हवा खानी है, वो आप यहाँ से, मतलब टेम्परेचर ठंडा या गर्म, वो यहाँ से आप चालू कर सकते हो। बहुत ही अच्छी स्क्रीन है जिसके ऊपर अच्छा खासा आपके पास में, जिसे कहते हैं ना, बड़ा फ्रेम आपको यहाँ पर मिल रहा होता है। अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ तो अच्छी खासी फ्लूडिक आपको डिज़ाइन मिलती है। ये वाली डिज़ाइन ना, ये वाला मतलब पूरा यूआई जो है ये इस वक्त प्रेजेंट के अंदर ना, मैं जो मेरे पास में कार है कॉमेट, उसके अंदर भी मैं एक्सप्लोर कर रहा हूँ। टाइम मिल जाता है, एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले उनको कनेक्ट करने का बटन मिल जाता है, एफएम, और जो आपका एसी है उसको आप, सॉरी मैं थोड़ा सा यहाँ ले लेता हूँ, अब ज़्यादा फोकस कर रहा है, उसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। सेटिंग्स में जा सकते हो, सेटिंग्स में जितने भी फंक्शंस हैं उनको आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। अगर आप मुझे बोलोगे तो जो टॉप वेरिएंट है उसमें अलग से इन स्क्रीन्स के सारे फंक्शंस के बारे में हम बात कर लेंगे। और उसके अलावा और क्या मिलता है, और क्या मिलता है यहाँ से, आपके पास जो स्क्रीन है, मतलब स्लाइड करने जैसा तो इसमें है नहीं कुछ, सारी चीज़ें यहीं आ जाती है, पर यहाँ से आप ये जितने बटन हैं इनको काम में ले सकते हो। इतनी देर से हमने इसको चालू कर रख रखा था, तो इस वजह से गाड़ी बोल रही है कि जो बैटरी है ना उसमें लिमिटेड एनर्जी है, सो आप तरीके से उसको काम में लो। तो अब जो स्क्रीन है उसके ऊपर आराम से किसी दिन नॉर्मल में बात करेंगे, क्योंकि हमारा ये टॉप वेरिएंट नहीं है, तो बहुत सारे वो फीचर जो हम समझाना चाहते हैं उसके लिए टॉप वेरिएंट में हम बताएंगे। बीचों बीच हमारे पास हैजार्ड लाइट का बटन मिल जाता है और उसके ऊपर की तरफ अच्छा खासा बड़ी साइज़ का आपको I R V M मिल जाता है, जो कि मैनुअल है इस वाले वेरिएंट के हिसाब से। अब को पैसेंजर और पैसेंजर एयरबैग्स और बाकी जो डिटेल है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। मैं इसको एक बार हल्का सा ना गाड़ी ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये वाली जो जगह है, यहाँ पर आपके पास में मैं लाइट्स भी ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर जो जगह है, यहाँ पर आपके पास में को पैसेंजर और बाकी डिटेल्स आ जाती है, मतलब वो लाइटें जल रही होती है कि अगर पैसेंजर एयरबैग वगैरह आपने बंद कर दिए हैं या नहीं करें। ऊपर की तरफ जब आप यहाँ पर देखते हैं तो आपके पास हल्की सी सिल्वर लाइन के साथ में जो सनरूफ है इसके आपको यहाँ पर बटन मिल जाते हैं, जिसके साथ में यहाँ पर मिलती है अच्छी खासी वाइट कलर में, मतलब वाइट रोशनी के साथ में आपको रीडिंग लैंप दोनों तरफ, सो नाइस। और इनके साथ में आपके पास में अगर दरवाज़ा खुला है बंद है और बाकी सारी लाइट्स यहाँ पर, मतलब उनके कंट्रोल्स यहाँ मिल जाते हैं। आगे की तरफ इस तरफ जो सनशेड है तो ड्राइवर साइड भी आपको वैनिटी मिरर मिलता है, तो आप थोड़ा सा सच संवर सकते हो। और नीचे की तरफ अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पर, तो बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ पर मिलता है स्टीयरिंग व्हील। सो दिखने में भाई साहब ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है। सेंटर वेरिएंट होने के बाद में, मतलब मिडिल वेरिएंट होने के बाद में भी आपको रैप्ड स्टीयरिंग मिलता है, जिसमें यहाँ पर बहुत ही अच्छी ग्रिप मिलती है। एमजी का बीचों बीच में लोगो और नीचे की तरफ यहाँ पर आपको हल्का सा क्रोम, सेटिन क्रोम जो है वैसा एलिमेंट यहाँ देखने को मिलता है। कमेंट करके मुझे बताना कि ये जो स्टीयरिंग है इसका डिज़ाइन कैसा लगा। बहुत छोटा फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग है, मतलब कम है, बहुत कम है, मगर फ्लैट बॉटम है और मुझे फ्लैट बॉटम बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। आपको राइट हैंड साइड आपकी जो स्क्रीन है इसके कंट्रोल मिलते हैं और लेफ्ट हैंड साइड आपके सारे के सारे मीडिया कंट्रोल्स मिल जाते हैं। जब आप इस तरफ देखते हैं तो वाइपर कंट्रोल्स मिल जाते हैं और इस तरफ देखते हैं तो आपके पास में लाइट कंट्रोल मिल जाते हैं। अब इस लाइट में आपको ऑटो हेडलैम्प मिल रहे होते हैं। नीचे की तरफ जब आप देखेंगे तो क्रूज कंट्रोल का आपको यहाँ पर बटन मिल जाता है। अब आप जैसे ही यहाँ से इसको करते हैं तो देखो ऊपर और नीचे टिल्ट तो है, पर क्या टेलीस्कोपिक है? नहीं भाई जी, टेलीस्कोपिक नहीं है, टिल्ट स्टीयरिंग आपको यहाँ पर मिल रहा होता है। अब चलते हैं सीधे के सीधे अंदर वाली स्क्रीन पर। तो लो भाई जी, अंदर की तरफ जब आप स्क्रीन देखते हो तो आपको एक astor देखने को मिलती है, जिसके अंदर आपके पास में बेसिक सारे फंक्शंस हैं। अगर adas वाली होती तो उसमें थोड़े से फीचर और ज़्यादा इंप्रूव्ड मिलते। इस तरफ हमारे पास किलोमीटर पर आवर और डिजिटल में यहाँ देखने को मिलता है और इस तरफ आरपीएम मीटर देखने को मिलता है। और स्क्रीन में क्या-क्या है, ब्राइटनेस, नेक्स्ट सर्विस, आप ये सारी चीज़ें यहाँ से चेंज कर सकते हो। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिलता है और जितनी भी इसके अंदर एरर्स आती है वो सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख जाती है। पर हाँ, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिलता है, हिल डिसेंट कंट्रोल मिलता है, ऑटो होल्ड भी मिलता है और उसके साथ में जिसे कहते हैं ना बाकी सारी चीज़ें वो भी है। और ये वाला जो बटन था ना ये ऑटो होल्ड का था, सॉरी भाई जी मैं यहाँ से भूल गया था। सो ए ए लिखा हुआ थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया। और उसके साथ में यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती है। और अगर आप मुझे बोलोगे तो इस स्क्रीन के ऊपर भी कभी ना कभी वीडियो बनाएंगे। इस तरफ हमारे पास में जो I R V M है, मतलब ये वाले O R V M, sorry, तो ओ आर वी एम के यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कंट्रोल्स और उसके साथ में मैं इसको ना हल्की सी रोशनी कर देता हूँ ताकि आपके लिए आसान हो जाए। यहाँ पर ओ आर वी एम के कंट्रोल्स मिलते हैं और उसके साथ में यहाँ पर मिलते हैं आपको हेडलाइट लेवलाइजर। नीचे की तरफ आपके पास में बूट ओपन करने का नीचे बटन मिलता है और उसके साथ में जो आपके पास में फ्यूल गेज है उसको ओपन करने का हम क्या करते हैं, यहाँ से पुश स्टार्ट आपकी गाड़ी है इसको बंद कर देते हैं। जैसे ही यहाँ पर आप देखते हो वैसे ही दोनों जो लीवर है, मतलब होता क्या है कई बार आपके दोस्त आपकी गाड़ी ले जाते हैं and they had no idea कि गाड़ी में फ्यूल कहाँ से डलेगा, तो यहाँ से आप फ्यूल गेज ओपन कर सकते हो और यहाँ से बोनट ओपन कर सकते हो। अब क्या है, इंजन स्पेसिफिकेशन भी तो आप लोगों को बतानी है। एक अटेंशन टू डिटेल ये है कि जैसे यहाँ से हमने हुड ओपन करा वैसे ही फ्रंट वाली जो स्क्रीन थी उसके अंदर भी हमको हुड ओपन मतलब रेड कलर में दिखा, जो कि सिंबलाइज करता है कि भाई जी गाड़ी का जो हुड है वो ओपन है। अब हम चलते हैं सीधे के सीधे आगे की तरफ और आपको इंजन बे दिखाते हैं। सो दोस्तों अब बात करते हैं इंजन बे की। सबसे पहले एक तो ये हुड बहुत ज़्यादा भारी था तो हमने इसको पहले एडजस्ट कर लिया। टू ऑप्शन जाते हैं इंजन के अंदर आपको, जो टॉप वेरिएंट है उसमें टर्बो इंजन आता है, पर आज हम क्योंकि सेंटर वेरिएंट की बात करें, मिडिल वेरिएंट की, तो आज हम इसी इंजन के बारे में बात करेंगे। वी टी आई टेक टेक्नोलॉजी पे बेस 1.5 लीटर ये जो इंजन है ये 5 स्पीड मैनुअल और सी वी टी ट्रांसमिशन दोनों में आपको मिल रहा होता है। 110 P S power and 144 N M torque generate करने वाला जो इंजन है, मतलब नॉन टर्बो थोड़े से ना रिलायबल इंजन हो जाते हैं। अच्छा खासा आपको यहाँ पर स्पेस मिल रहा होता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा स्पेस है। अगर आप इंजन और बाकी स्पेस में देखो तो जो कोलिजन स्पेस है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी ना थोड़ी सी सेफ साइड हो जाती है। बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड अंदर की तरह सेटअप ना होने की वजह से जो मैकेनिक गाड़ी ठीक करते हैं उनके लिए गाड़ी ठीक करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। अच्छी बड़ी battery, fuse box, coolant bottle और उसके साथ में विंडशील्ड फ्लूइड की इधर बॉटल, ब्रेक फ्लूइड की वहाँ बॉटल। अब ये तो रही सारी बातें। अब बात करते हैं वारंटी और गारंटी की। सो 3 ईयर और आपको अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी तो कंपनी की तरफ से मिलती मिलती है, जिसको आप 2 साल और एक्सटेंड करा सकते हो, तो कुल मिला के 5 साल तक की आप वारंटी ले सकते हो। और 5 साल भी गाड़ी चलाओ तो बहुत बड़ी बात होती है। अब mg astor जो है ये 9.98 लाख रुपीस से स्टार्ट होकर 17.74 लाख रुपीस तक चली जाती है। तो आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे होते हैं। और ये जो मैंने रेट बोली है ना एक्स शोरूम, ये 25 जनवरी मतलब आज के दिन एप्लीकेबल है। जिस दिन आप अपनी गाड़ी की बिलिंग कराते हो उसी दिन एक्चुअल वैल्यू काउंट होती है।
फिल्टर बॉक्स, बहुत बड़ा फिल्टर बॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। सो अच्छा है, good filter box, more air. So ये तो रही ये सारी बातें। अब हम क्या करते हैं, पहले हुड बंद करते हैं और उसके बारे में बाद में आपको बताते हैं कि गाड़ी की लाइटों की रोशनी कैसी है और वीडियो को फिर हम एंड करेंगे। सो दोस्तों अब हम बात करते हैं all over length, size, width और बाकी सारी चीज़ें। तो लेंथ की अगर मैं बात करूं तो 4323 mm ऑल ओवर मुझे लेंथ मिलती है। अगर मैं विड्थ की बात करूं तो 1809 mm ऑल ओवर विड्थ मिलती है। अगर मैं हाइट की बात करूं तो 1650 mm ऑल ओवर हाइट मिलती है। व्हील बेस की बात करूं, मतलब इस टायर से लेके इस टायर की, तो 2585 mm ऑल ओवर मुझको इसकी व्हील बेस मिल रहा होता है, जो कि बहुत अच्छी बात है, इसीलिए अंदर स्पेस है। एंड 190 mm के ग्राउंड क्लियरेंस होने की वजह से चीज़ें हो जाती थोड़ी सी आसान। फ्रंट के अंदर जब आप देखते हो तो यहाँ पर ये आपके इंडिकेटर हैं। कमेंट करके मुझे बताना कि इनका लुक आपको कैसा लगा। नीचे की तरफ आपके डीआरएल्स और बहुत ही शार्प अच्छी खासी फ्रंट की लाइट्स। भैया नीचे के फॉग लैंप ऑन करना। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर मिलते हैं हैलोजन फॉग लैंप, जिसकी वजह से रोशनी अच्छी। पेट्रोल इंजन इतना साइलेंट है कि आपको बगल में सुनाई ना दे कि इंजन स्टार्ट है या ऑफ है। फॉग लैम्प के साथ ही जब तक भैया फॉग लैम्प ऑन करते हैं, कोने पर आपको मिल जाते हैं ओ आर वी एम पे इंटीग्रेटेड इंडिकेटर्स। पीछे की तरफ जब आप देखते हैं तो यहाँ पर इंडिकेटर्स और उसके साथ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लाइट। सो अगेन मुझे कमेंट करके बताना कि ये लाइटें जो हैं इनकी रोशनी और लुक कैसा आपको लगा। नीचे की तरफ जब आप यहाँ देखते हैं तो यहाँ पर आपको रियर डिफॉगर मिलता है। सो अच्छी बात है रियर में डिफॉगर होना। और फ्रंट के अंदर यहाँ पर मिलते हैं आपको डिफॉगर, मतलब फ्रंट में डिफॉगर, सॉरी फ्रंट में फॉग लैंप यहाँ पे मिलते हैं, रियर में वहाँ पे फॉग लैंप मिलते हैं। बहुत सारा वीडियो बना के अब हम वीडियो को एंड करते हैं क्योंकि हम फंबल करने लग गए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, जो भी आपके दोस्त नई कार लेने वाले हैं उनके साथ वीडियो को शेयर कर सकते हो। एंड सेम टाइम पे अगर आपको भी इस गाड़ी का एक्सपीरियंस लेना हो तो आपको आना है सीधे के सीधे एमजी के आउटलेट। जयपुर में जो एमजी का आउटलेट है वहाँ के तो हम डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक डाल देंगे, और दूसरे आउटलेट अगर हैं तो आप सीधे एमजी की वेबसाइट पे जाके भी चेकआउट कर सकते हो। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। चैनल सब्सक्राइब करना फ्री ऑफ कॉस्ट है, इससे हमारी हेल्प होती है, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आइए वीडियो को एंड करते हैं। स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी, मिलते हैं अगले ब्लॉग के साथ में। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखें, प्यार देते रहें, हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे बहुत सारा कंटेंट। तब तक बाय बाय।